Hello friends, welcome to my channel KL study. Friends, आज हम करने वाले हैं संविदा शिक्षक भर्ती वर्ग 3 की हिंदी पेडागोजी की सिक्स क्लास। ठीक है, इससे पहले हमने फाइव क्लासेस पढ़ ली हैं। जिसने भी वो वीडियो ना देखे हों और यदि देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। हमने क्या क्या पढ़ लिया है एक बार देख लेते हैं। हमने पढ़ा है bhasha Arjan evam adhigam, जो हमारा पहला टॉपिक hindi pedagogy का दिया है। क्या दिया है? भाषा सीखना और ग्रहणशीलता। ठीक है, ये आज हमारा कंप्लीट हो जाएगा और इसमें हमने बहुत ही डिटेल से पढ़ा है। ये टॉपिक कंप्लीट होने के बाद हम इसके क्वेश्चन भी करेंगे ताकि ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। ठीक है, इसके बाद जब हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद हम दूसरा टॉपिक जो हमारा दिया गया है भाषा शिक्षण के सिद्धांत, वो करेंगे। ठीक है, तो देख लेते हैं क्या क्या हमने पढ़ा हुआ है। भाषा अर्जन पढ़ा था कि क्या कहलाता है भाषा अर्जन। ठीक है, नेक्स्ट हमने भाषा अर्जन की युक्तियां पढ़ी थी, भाषा अधिगम और अर्जन ये हमने बहुत ही डिटेल से देखा था। ठीक है, बालक का भाषा विकास कब, मतलब किस अवस्था में कौन सी भाषा बालक में आती है। ठीक है, बालक का शब्दकोश पढ़ा था हमने। ठीक है, इसके बाद भाषा अर्जन और अधिगम में अंतर पढ़ा था। ठीक है, इसके हमने बहुत सारे अंतर पढ़े थे, इससे आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। भाषा के भाग पढ़ लिए थे जहाँ से क्वेश्चन बनता है, जैसे कह दिया कि राम चाय पीता है। ठीक है, जैसे कह दिया राम चाय पीता है, यह किस तरह का वाक्य है। ठीक है, तो यह अर्थविन्यास और वाक्य विन्यास दोनों की दृष्टि से सही है। ठीक है, तो हमें जब पता होगा कि भाषा के भाग क्या कहलाते हैं, इसे हमने बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाया था। ठीक है, नेक्स्ट है भाषा शिक्षण और विचारक, ये हमने पढ़ा था, तो हमने पढ़ लिया था कि स्किनर भाषा शिक्षण में सबसे ज़्यादा बल किस पर देते हैं, तो पुनर्बलन पर दे, देते हैं। ठीक है, पावलाव, मतलब इनका हिंदी में हमें थोड़ा थोड़ा नॉलेज रखना है भाषा शिक्षण के संबंध में। बाकी इसका जो सीडीपी में पूरा डिटेल से हम सिद्धांत करेंगे। ठीक है, कोहलर, कोहलर किस पर बल देते हैं? सूझ पर, कि बालक जो है वो शिक्षण जो है शिक्षण क्रियाओं को सूझ के माध्यम से सीखते हैं। ठीक है, नोम चॉम्स्की का सिद्धांत पढ़ा था और ये हमने बहुत ही डिटेल से पढ़ा हुआ है। ठीक है, इनके सिद्धांत के अन्य नाम एलएडी क्या कहलाता है। ठीक है, सतही और गहरी संरचना का नियम, सार्वभौमिक भाषा का सिद्धांत क्या होता है। इसके बाद हमने पढ़ा था वाइगोत्स्की। ठीक है, वाइगोत्स्की ने कौन सा सिद्धांत दिया है, इनके टर्म पढ़े थे इन्होंने जो दिए हैं, एम के ओ, जेड पी डी क्या है। ठीक है, इसके अन्य नाम क्या होते हैं, इसके फोल्डिंग क्या होता है, शुरुआत में सहायता दी जाती है या फिर बीच में दी जाती है। ठीक है, और भाषा विचार भी पढ़ा था कि चोमस सॉरी वाइगोत्स्की भाषा और विचार में क्या मतलब आ, अपना वो रखते हैं कि भाषा पहले आती है या विचार। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे जीन पियाजे के बारे में। जीन पियाजे का भाषा विचार क्या है, इन्होंने क्या बताया। ठीक है, तो इनका जो सिद्धांत है वो तो हम सीडीपी में डिटेल से पढ़ेंगे। इसमें केवल हिंदी में इन्होंने जो मतलब शिक्षण के संबंध में बताया है वो देख लेते हैं। ठीक है, तो जीन पियाजे का भाषा विचार संबंधी नियम। ठीक है, तो इन्होंने ना केवल संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है, इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत भी दिया है, जिसमें परायत्त और स्वायत्त नैतिकता के बारे में बताया है, ठीक है। और एक इनका भाषा और विचार का सिद्धांत भी इन्होंने दिया है, ठीक है। तो इन्होंने भाषा के दो प्रकार बताए हैं, कौन कौन से? एक तो बताया है अहम केंद्रित भाषा और दूसरी बताया है समाजीकृत भाषा, ठीक है। अब सब सभी को पता यही होता है कि इन्होंने केवल अहम केंद्रित भाषा के बारे में बताया है, नहीं, इन्होंने दोनों के बारे में बात की है, ठीक है। वैसे मुख्य रूप से यदि बात करें तो मुख्य रूप से अहम केंद्रित भाषा पर ज़्यादा जोर देते हैं, जबकि समाजीकृत भाषा पर ज़्यादा जोर कौन देते हैं, तो वो है हमारे लेव वाइगोत्स्की, ठीक है। अब देख लेते हैं कि क्या होती है अहम केंद्रित भाषा, ईगोसेंट्रिक लैंग्वेज, ठीक है। यदि पूछ लें कि जो अहम केंद्रित भाषा है जीन पियाजे के अनुसार बच्चे में किस अवस्था में देखने को मिलती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा शैशव अवस्था में। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि शैशव अवस्था में बालक में जो अहम केंद्रित भाषा की प्रवृत्ति होती है, इसमें बच्चे का व्यवहार कैसा होता है, तो बच्चे का व्यवहार होता है एक तरफा। एक तरफा का मतलब होगा बच्चा स्वयं से बात करेगा, ठीक है, और अन्य किसी बच्चे से बात नहीं करेगा, चाहे कितनी ही भीड़ में उसे रख दें बालक को, पर वो किसी से बात ना करके स्वयं से बस बात करेगा, ठीक है। यही होता है एक तरफा व्यवहार, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं हम कि जीन पियाजे ने एक कमरे में कुछ बच्चों को रखा, कुछ बच्चे हम कितने भी मान सकते, बीस ले लें, पचास ले लें, ठीक है। कुछ बच्चों को रखा जो तीन से छः वर्ष के थे। अब तीन से छः वर्ष के मतलब शैशवावस्था में थे, ठीक है। यह बच्चे एक दूसरे से बातें नहीं कर रहे थे, एक कमरे में थे इतने सारे बच्चे, लेकिन एक दूसरे से बातें नहीं कर रहे थे, वह केवल अपने आप से बात कर रहे थे। इसी को जीन पियाजे ने क्या कहा है, स्वार्थी अर्थात अहम केंद्रित भाषा। अब क्वेश्चन बनता है कि जीन पियाजे के अनुसार बच्चे का स्वयं से मौखिक संवाद करना, लैंग्वेज कैसी भी करके दे दें, ठीक है। जैसे कह दिया कि जीन पियाजे के अनुसार बच्चे का स्वयं से बातें करना, स्वयं से मौखिक संवाद करना, अपने आप से बात करना, जीन पियाजे इसे क्या कहते हैं, तो क्या कहते हैं, अहम केंद्रित भाषा कहते हैं। जबकि हमने कल देखा था वाइगोत्स्की के बारे में, वो क्या कहते हैं बच्चे के स्वयं से बातें करने को, प्राइवेट स्पीच यानी व्यक्तिगत वार्ता, ठीक है, इसे याद रखना। नेक्स्ट है समाजीकृत भाषा। समाजीकृत भाषा यह बाल्यावस्था या फिर बाल्यावस्था से आगे की जो एज होती है उसमें इस प्रकार की भाषा बालक में देखने को मिलती है। और यहाँ व्यवहार कैसा होता है, दो तरफा। दो तरफा का मतलब क्या हो जाएगा, जैसे कुछ बच्चे एक रूम में हैं, ठीक है, जैसे बीस बच्चे हैं तो एक दूसरे से बातें करेंगे, ये कुछ बोलेगा ये सुनेगा श्रोता बन करके, ठीक है, जब फिर दूसरा बोलेगा तो ये श्रोता बन करके सुनेगा, अर्थात यहाँ पर जो व्यवहार होगा वो दो तरफा होगा। तो क्वेश्चन बनेगा कि जीन पियाजे के अनुसार बालक जो है बाल्यावस्था में समाजीकृत भाषा का प्रयोग करता है, यहाँ पर बालक का व्यवहार कैसा होगा, दो तरफा, ठीक है। क्वेश्चन किसी भी तरह से आ सकता है, तो आपको सिंपली ये याद रखना है कि जीन पियाजे ने भाषा विका-, भाषा विचार के सिद्धांत में क्या बताया है, एक तो अहम केंद्रित भाषा और दूसरा हो जाएगा हमारा समाजीकृत भाषा। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं इनका टर्म।
जीन पियाजे कहते हैं कि विचार पहले आता है और भाषा बाद में आती है, इसे याद रखना, ठीक है। जबकि वाइगोत्स्की क्या कहते हैं, वाइगोत्स्की कहते हैं कि भाषा पहले आती है और विचार बाद में, तो इसे याद रखना, ये ऑप्शन बना करके पूछा जाता है। जैसे कह दिया कि निम्न में से भाषा और विचार के संबंध में वाइगोत्स्की और पियाजे के अनुसार कौन सा सही है या फिर कौन सा गलत है, ठीक है। तो पियाजे का मतलब है, इन्होंने कहा है कि विचार पहले और भाषा बाद में, एक याद रहेगा तो फिर दोनों अपने आप बन जाएंगे, ठीक है। I hope आपको ये समझ आ गए होंगे। आज हमारे भाषा विचारक खत्म हुए, ठीक है। इतने ही भाषा विचारक हैं जिन्होंने हिंदी शिक्षण में, भाषा शिक्षण में अपने अपने मत दिए हैं, ठीक है। इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और I hope आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं भाषा शिक्षण के सूत्र। इससे भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि निम्न में से कौन सा भाषा शिक्षण का सूत्र नहीं है या फिर कौन सा सूत्र है, ठीक है। तो इसे वैसे ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस याद रखना कि कौन कौन से शिक्षण सूत्र होते हैं, ठीक है। शिक्षण सूत्र कहलाते क्या हैं, तो शिक्षण सूत्र वे सूत्र होते हैं जिनमें शिक्षण को, जो शिक्षण प्रक्रिया है हमारी, उसको सरल, सरस और रुचिकर तथा सुगम बनाया जाता है, ठीक है, ताकि आसानी से बच्चा समझ सके और अपनी रुचि इसमें विकसित कर सके, ठीक है। अब देख लेते हैं शिक्षण सूत्र है पहला, ज्ञात से अज्ञात की ओर। क्या है? ज्ञात से अज्ञात की ओर। ये क्या कहलाता है? तो बालक को पहले ज्ञात चीज़ों के बारे में बताना, इसके बाद उसे अज्ञात के बारे में बताया जाता है। इस सूत्र के अनुसार बालक के पूर्व ज्ञान या पूर्व अनुभव, मतलब बालक जो पहले से जानता है, बालक को जो पहले से ज्ञात है, उसको आधार बनाया जाता है और अज्ञात पर पहुंचने की कोशिश की जाती है, ठीक है। जैसे कह दिया मातृभाषा बालक समझता है, जैसे उसकी मातृभाषा हिंदी है, ठीक है, तो हिंदी का ज्ञान होने पर उसे हम राजभाषा या फिर अन्य भाषाओं का ज्ञान देंगे जो अज्ञात है, ठीक है। तो पहले मातृभाषा का ज्ञान जो ज्ञात है, इसके बाद राजभाषा या अन्य भाषाओं का ज्ञान जो अज्ञात है, ठीक है। तो ज्ञात से अज्ञात की ओर जाया जाता है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है सरल से कठिन की ओर। सरल पहले वाला को सरल चीज़ों का ज्ञान कराया जाता है, इसके बाद कठिन चीज़ों का अभ्यास कराया जाता है, ठीक है। यदि डायरेक्ट से कठिन बताएंगे तो बालक का तो इसमें रुचि ही विकसित नहीं होगी और बालक कभी नहीं सीख पाएगा, ठीक है। इसीलिए बालक को पहले सरल सरल शब्दों को, इसके बाद कठिन, कुछ भी चाहे शब्द हो चाहे वाक्य हो चाहे कुछ भी हो, ठीक है, तो पहले सरल इसके बाद कठिन चीज़ों को याद रखना। इनका क्रम सरल से कठिन, ज्ञात से अज्ञात, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछेगा, निम्न में से कौन सा शिक्षण का सूत्र नहीं है, दिया होगा अज्ञात से ज्ञात की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, ठीक है, इस तरह से। नेक्स्ट है स्थूल से सूक्ष्म की ओर। अब स्थूल और सूक्ष्म, स्थूल का मतलब बड़ा और सूक्ष्म का मतलब छोटा, ठीक है। तो पहले पूरी सामग्री मतलब जितनी वस्तु है या कोई भी चीज़ है पूरा दिखाएं बालक को, इसके बाद उसके सूक्ष्म भागों का उसको ज्ञान कराएं। जैसे पहले किसी जानवर को जैसे हमने दिखाया हाथी, हाथी को हमने पहले पूरा हाथी दिखा दिया, बालक समझ गया कि ये हाथी है। इसके बाद हम उसके छोटे छोटे भागों को जैसे कह देंगे ये इसके कान होते हैं, ये पूंछ होती है, ठीक है, इस तरह से। तो पहले संपूर्ण फिर छोटे भागों को, ठीक है।
यहाँ पर दिया गया है पहले बालक को किसी जानवर को पूरा दिखाया जाता है, इसके बाद छोटे अंगों से। नेक्स्ट दिया है पूर्ण से अंश की ओर। यही बात है, स्थूल और सूक्ष्म, पूर्ण और अंश एक ही है। पहले पूर्ण वस्तु दिखाएं, इसके बाद उसके अंशों का ज्ञान कराएं, ठीक है। नेक्स्ट है विशेष से सामान्य की ओर। विशेष से सामान्य की ओर। विशेष क्या होते हैं? उदाहरण होते हैं और सामान्य नियम होते हैं, ठीक है। तो ये तो सभी को पता है जिसने भी आगमन और निगमन विधि पढ़ी है। हम हिंदी शिक्षण की विधियां भी बहुत ही जल्द पढ़ेंगे, ठीक है। तो विशिष्ट उदाहरण दिखा करके बालक सामान्य नियम की ओर पहुंचता है, ठीक है। नेक्स्ट है मनोविज्ञान से तर्क की ओर। यहाँ मनोविज्ञान का अर्थ क्या होता है? बालक की रुचि, इच्छाएं, जिज्ञासा, अभिवृत्ति, अभियोग्यता, अभिक्षमता से होता है, ठीक है। बालक इन्हीं के आधार पर तर्क करता है, ठीक है। तो पहले मनोविज्ञान, जब तक ये सब क्रियाएं उसमें नहीं होंगी तब तक वो तर्क नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो पहले मनोवैज्ञानिकता से तर्क की ओर, इसे याद रखना। नेक्स्ट है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। विश्लेषण का मतलब क्या होता है? वस्तुओं को तोड़ना, ठीक है। जैसे कोई बड़ा भाग है, जैसे कोई पाठ है हमारा, ठीक है, निबंध है, तो उसको छोटे छोटे भागों में तोड़ करके बालक को हम पढ़ाएंगे, ठीक है। इसके बाद संश्लेषण की ओर। संश्लेषण मतलब जोड़कर। पहले बालक को हमने प्रस्तावना लिखवा दिया, ठीक है, दूसरा पॉइंट लिखवा दिया, मतलब छोटे छोटे भाग। इसके बाद बालक को हम पूरा ज्ञान देते, मतलब पूरा निबंध याद कराएंगे, मतलब जोड़ करके, ठीक है। तो विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। नेक्स्ट दिया है आगमन से निगमन की ओर। ये तो सभी को पता होगा, ये दोनों विधियां होती हैं, आगमन विधि और निगमन विधि। निगमन विधि में क्या होता है? नियम से उदाहरण की ओर, और आगमन विधि में उदाहरण से नियम की ओर। तो इसे हम आगमन और निगमन विधि जब हम पढ़ेंगे इसमें बहुत ही बारीकी से समझेंगे कि क्या होता है आगमन और क्या होता है निगमन, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.